प्रॉम्प्ट है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे करना है प्रेस कंट्रोल और डिलीट टू लॉग इन। तो सबसे पहले आपको लॉगिन करना है, जो भी आपका पासवर्ड है एडमिन का वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। और अभी जो मेरे पास जो आपके पास स्क्रीन देख रहे हो वो ब्लैक कलर की आपकी कमांड प्रॉम्प्ट के इंटरफेस है और यहाँ पे आप किसी भी तरीके की जीयूआई आप नहीं देख सकते। तो सबसे पहले अगर मुझे Configuration करना है, जैसे कि आईपी एड्रेस configure करना हो, सिस्टम का नेम चेंज करना हो और फायरवॉल डिसेबल करना हो, ऑल द थिंग्स, ये सारी चीज़ हम आज के वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले आपको कमांड प्रॉम्प्ट पे कमांड टाइप करना है SConfig. SConfig ये कमांड आपका होता है गाइस कि Server Configuration टूल है। इसको ओपन करते ही आपके पास एक ब्लू कलर की स्क्रीन आती है और यहाँ पे आपके पास आप देख सकते हैं कि Server Configuration. अब ये थोड़ा सा इजी टूल है गाइस, बहुत ही इजी Configuration करना है इसके थ्रू। तो आप देख सकते हैं कि अगर आपको डोमेन ज्वाइन कराना है, ग्रुप ज्वाइन कराना है, वर्क ग्रुप में ज्वाइन कराना है, तो आप यहाँ पे नंबर वन प्रेस करेंगे। अगर आपको कंप्यूटर का नेम चेंज करना है तो प्रेस टू। अगर आपको ऐड एडमिनिस्ट्रेटर लोकल अकाउंट में अगर किसी को ऐड करना है तो आप नंबर थ्री प्रेस करेंगे। तो ये सारे जो नंबर्स दिए हैं इसके अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। जैसे आपको अगर आईपी एड्रेस configure करना है तो आपको प्रेस करना है एट नंबर नेटवर्क सेटिंग्स के। डेट एंड टाइम चेंज करना है तो प्रेस नाइन। तो एक्चुअल में क्या है कि ये जो Server Configuration टूल है ये एक बहुत ही लिमिटेड कमांड के साथ है, आप सारे के सारी Configuration आप ये इसके थ्रू नहीं कर सकते। इसके लिए हमारे पास दूसरा ऑप्शन है पावर शेल। तो बेसिकली हम सारा का सारा कमांड पावर शेल के थ्रू ही करेंगे, क्योंकि पावर शेल जो है गाइस आने वाले फ्यूचर में बहुत ही यूजफुल चीज़ है और पावर शेल के बिना आप सर्वर कोर है या कोई भी सर्वर के ऊपर काम नहीं कर सकते, क्योंकि आने वाले टाइम जो है वो पूरा का पूरा ऑटोमेट होने वाला है। तो इसीलिए हम लोग जो Configuration सीखेंगे वो हम लोग पावर शेल के थ्रू करेंगे, ठीक है। लेकिन मैं इस Configuration टूल का कैसे यूज़ किया जाता है वो मैं आपको सिखाऊंगा। तो जैसे कि मुझे मान के चलो कंप्यूटर का नेम चेंज करना है, तो अभी जो कंप्यूटर का नेम आप देख सकते हैं कुछ वेन हाइफन नंबर में कुछ इस तरह से नाम शो कर रहा है। तो अगर मुझे कंप्यूटर का नेम चेंज करना है तो प्रेस टू नंबर, तो आपको यहाँ से नंबर टू करना है, एंटर करना है। अब आपको करना है एंटर द न्यू नेम। तो जैसे मैंने दे दिया S core S, give me second, S core hyphen server server ये मैंने नाम दे दिया और जस्ट प्रेस एंटर। जैसे एंटर प्रेस करूंगा ये आपसे रीस्टार्ट के लिए पूछेगा, उसको यस कर दीजिए। जैसे ही आपका सिस्टम रीस्टार्ट होगा अब आप दोबारा से SConfig कमांड टाइप करेंगे और उसके बाद देखेंगे जो नाम हमने चेंज किया अभी सर्वर एस सर्वर कोर, वो नाम आपका यहाँ पे आ जाएगा। वेट कीजिए, सर्वर को रीस्टार्ट होने देते हैं। और ये गाइस इतना लाइट वेट operating system होता है क्योंकि इसमें कोई जीयूआई तो होता नहीं है, तो आप देख सकते हैं कितनी जल्दी जो है क्विक रीस्टार्ट होके आ गया है। तो इसीलिए जो ये operating system है काफ़ी लाइट वेट होता है। तो हम यहाँ से एडमिन वन टू थ्री आओ यहाँ पे एस, यहाँ पे भी आप चेक कर सकते हैं होस्ट नेम।
host name. So guys हमने अभी लिखा था एस कोर हाइफन सर्वर, तो जो नेम आपने दिया है वही नेम इसके ऊपर आ गया है। तो आप SConfig थोड़ा सा टाइप कीजिए, अब आप देख सकते हैं कि जो कंप्यूटर का नेम है वो इस तरीके से आ गया है। तो अगर आपको किसी भी तरह का, अगर मान के चलो आपको सर्वर को रीस्टार्ट करना है तो you press the thirteen number, तो आपका सर्वर रीस्टार्ट हो जाएगा। लॉग ऑफ करना है तो प्रेस ट्वेल्व नंबर, तो एक, एक काम करते हैं लॉग ऑफ करके देखते हैं। तो ट्वेल्व नंबर प्रेस करने से क्या होगा, लॉग ऑफ होगा। You can see twelve number जो है लॉग ऑफ के लिए है, तो लॉग ऑफ करेंगे, एंटर, और ये आपसे कंफर्मेशन के लिए यस करना है आपको। ये आपका सर्वर लॉग ऑफ हो गया। और अगर दोबारा से लॉग इन करते हैं हम यहाँ से, एंटर द पासवर्ड, ओके, फिर से SConfig, सॉरी SConfig, और अगर मुझे इसको रीस्टार्ट करना तो प्रेस थर्टीन, अगर शट डाउन करना तो फोर्टीन। बट हम इसका यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि Server Configuration का जो टूल है गाइस उसके अंदर जो लिमिटेशन जो है वो काफ़ी है, इसमें हम सारी Configuration नहीं कर सकते। तो हम लोग यहाँ पे जो यूज़ करेंगे वो पावर शेल के यूज़ करेंगे। तो पावर शेल के यूज़ करने के लिए सबसे पहले मुझे एस कॉन्फ़िगरेशन टूल से एग्जिट होना पड़ेगा। तो एग्जिट करने के लिए आपका नंबर होता है फिफ्टीन, आपको यहाँ से फिफ्टीन नंबर प्रेस करना है। तो जैसे मैं फिफ्टीन नंबर प्रेस करूंगा स्क्रीन ब्लैक होगी, मतलब ये आपका कमांड प्रॉम्प्ट आ गया वापस से, जो नॉर्मल कमांड प्रॉम्प्ट है, ठीक है। सो अब मैं यहाँ से क्या करूँगा गाइस, मैं पावर शेल का यूज़ करूँगा। तो पावर शेल को ओपन करने के लिए आपको कमांड क्या देना है, स्टार्ट पावर शेल। तो अभी आपके सामने पावर शेल का जो टूल है वो आ चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से ये कमांड प्रॉम्प्ट को थोड़ा सा ऊपर करते हैं और एक सेकेंड थोड़ा सा छोटा, हम दोनों टूल का यूज़ करेंगे, चाहे तो हम सिंगल का भी यूज़ कर सकते हैं। गिव मी सेकेंड, मुझे इसका विंडो थोड़ा सेट करना पड़ेगा। Give me second, okay now. So सबसे पहले हम पावर शेल के थ्रू कुछ कमांड हम देखते हैं कि अगर मान के चलो कि मुझे आईपी कॉन्फ़िगरेशन देखना हो तो गाइस अभी इस सर्वर के ऊपर मैंने कोई भी मैनुअल आईपी एड्रेस नहीं दिया है, इसके ऊपर अभी डीएचसीपी के थ्रू इसमें आईपी एड्रेस मिला हुआ है। तो पहले मुझे आईपी एड्रेस देखना है, तो ये ऊपर वाला जो स्क्रीन है ब्लैक वाली गाइस वो है आपका कमांड प्रॉम्प्ट और नीचे वाला गाइस वो है पावर शेल, ठीक है। सो कमांड प्रॉम्प्ट पे अगर मैं जाता हूँ ब्लैक वाले स्क्रीन पे तो यहाँ पे मैं आईपी कॉन्फ़िग कमांड दूंगा। Now you can check the IP address, there is one ninety two one sixty zero dot one double two और सबनेट मास्क का ये है और ये डिफॉल्ट गेटवे है। तो ये जो अभी आईपी एड्रेस में है गाइस वो आपका डीएचसीपी के थ्रू मिला हुआ है। लेकिन सर्वर एक ऐसा operating system होता है या सर्वर एक ऐसा डिवाइस होता है, एक ऐसा मशीन होता है जहाँ पे हम लोग डीएचसीपी के थ्रू आईपी नहीं देते हैं, वहाँ पे मैनुअल आईपी एड्रेस configure करते हैं। तो अगर मुझे मैनुअल आईपी एड्रेस configure करना है अपने सर्वर कोर को तो मैं कैसे करूँगा, तो उसके लिए मुझे एक पावर शेल का यूज़ करना पड़ेगा। तो <clears throat> पावर शेल पे अगर आपको चेक करना है कॉन्फ़िगरेशन तो पावर शेल की जो कमांड होती है गाइस अलग होती है। जो कमांड आप कमांड प्रॉम्प्ट पे देते हो गाइस वो सेम कमांड आपका पावर शेल एग्जीक्यूट कर लेता है, लेकिन जो पावर शेल की कमांड है वो कमांड प्रॉम्प्ट पे नहीं चलते गाइस। तो अगर मैं आईपी कॉन्फ़िग कमांड दूं, आईपी कॉन्फ़िग तो ये जो कमांड है गाइस ये आपके आईपी एड्रेस की इंफॉर्मेशन को चेक करने के लिए होता है। सेम कमांड जो हमने यहाँ पे देखा सेम आउटपुट है, लेकिन ये जो कमांड है गाइस ये कमांड की है, ये एक्चुअल में लेगेसी कमांड जिसे बोलते हैं हम, ठीक है, क्योंकि जो कमांड प्रॉम्प्ट है वो आपके लेगेसी कमांड को सपोर्ट करता है, लेकिन जो पावर शेल की जो एक्चुअल कमांड है वो अलग होती है आईपी एड्रेस की Configuration को देखने के लिए। तो इसके लिए हमारे पास एक कमांड होती है get net hyphen net IP configuration. देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे बढ़िया टूल है पावर शेल का कि आपको कमांड टाइप करना है गेट, जैसे मैंने गेट नेट आईपी कॉन लिखा और जैसे मैं टैप करूँगा तो ऑटोमेटिकली ये कमांड जो है फुलफिल हो जाएगी। तो सबसे बढ़िया ऑप्शन है कि आपको अगर कमांड याद भी नहीं है तो आप कुछ वर्ड टाइप की जो टैब दीजिए और आपके पास जो कमांड है वो फुलफिल हो जाती है। तो गेट नेट आईपी Configuration होता है चेक करने के लिए कि what is the IP address. तो आप एंटर करेंगे तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना है और यहाँ पे आपका जो आईपी एड्रेस की Configuration जो है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। थोड़ा सा सिस्टम स्लो है गाइस, ये रहे एंटर। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो आईपी एड्रेस है one ninety two one sixty eight zero dot one twelve two, ये इसका डिफॉल्ट गेटवे है और ये इसका डीएनएस एड्रेस है, ठीक है। सो अब मुझे अगर इसका आईपी एड्रेस और ये सारी चीज़ें Configuration मुझे मैनुअली करना है, अब ये जो आईपी एड्रेस मिला हुआ है इसको डीएचसीपी से मिला हुआ है, तो हो सकता है कि अगर फ्यूचर में ये आईपी एड्रेस चेंज हो जाए तो सर्वर की जो आईपी एड्रेस है चेंज हो जाए, ये कोई अच्छी बात तो नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे यहाँ पे कि हम आईपी एड्रेस की मैनुअल Configuration करेंगे। तो मैनुअल आईपी एड्रेस configure करना है तो कैसे करना है कमांड प्रॉम्प्ट के थ्रू, तो मैं आपको दिखा देता हूँ, सॉरी पावर शेल के थ्रू हमें करना है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले जो कमांड टाइप करनी है वो टाइप करना है new new hyphen net IP address. जैसे मैंने टैप किया अपने आप कमांड इसने एग्जीक्यूट ले लिया है, ठीक है। तो new hyphen net IP address, उसके बाद आपको स्पेस देके कमांड देना है inter interface interface face index, interface index number. अब गाइस इंटरफेस इंडेक्स नंबर होता क्या है, तो आ, इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर मान के चलो कि मुझे आईपी एड्रेस, अब मेरे पास मल्टीपल एक सर्वर के ऊपर मल्टीपल आपके एनआईसी कार्ड लगे हुए हैं, लैन कार्ड लगे हुए हैं, तो उनमें से किसी एक के ऊपर अगर आपको आईपी एड्रेस configure करना है तो उसके लिए आपको इंडेक्स नंबर चाहिए होता है या तो फिर आपको इंटरफेस का नेम डालना होता है। तो अब इस मशीन के ऊपर तो कोई जीयूआई तो है नहीं, तो हम सबसे पहले देखेंगे इंटरफेस, जो भी मेरे इसके अंदर इंटरफेस है उसका क्या जो है आई वो है नेम क्या है या इंडेक्स नंबर क्या है। तो इसके लिए हमारे पास एक Configuration होती है get net adapter, get net adapter. इससे आपको आपके इंटरफेस का जो नंबर है, इंडेक्स नंबर, वो पता लग जाएगा, या तो जो नेम है वो पता लग जाएगा। तो हमें दो नेम, दोनों में से कोई चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है, या तो नेम पता होनी चाहिए या तो इसका इंडेक्स नंबर। <clears throat> तो एंटर करते हैं तो ये आपके इंटरफेस का नंबर है इथरनेट जीरो, और इसका इंडेक्स नंबर देख सकते हैं I F interface index number it is two. तो अगर आपके पास मल्टीपल इंटरफेसेस हैं तो उसका इंडेक्स नंबर आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। तो अगर आपको इंटरफेस का इंडेक्स नंबर देखना है तो आपको एक कमांड ये देना है गेट नेट अडेप्टर। तो यहाँ पे जो इस इंटरफेस का जो इंडेक्स नंबर है वो टू है। तो अगर मुझे इस इंटरफेस के ऊपर कोई कॉन्फ़िगरेशन करना है, कोई आईपी एड्रेस की कॉन्फ़िगरेशन करनी है, तो मुझे ये इंडेक्स नंबर वहाँ पे मेंशन करना होता है। अगर मेरे पास एक और इथरनेट कार्ड होता तो यहाँ पे इथरनेट वन लिखा होता तो उसका इंडेक्स नंबर कुछ और हो सकता था, थ्री हो सकता था, फोर हो सकता था, कुछ भी हो सकता है। ये अपने आप जो है ऑटोमेटिक जनरेटेड नंबर है। तो एक नंबर को, एक इंटरफेस को एक इंटरफेस नंबर जो असाइन हो जाता है। तो चाहे तो आप नेम दे सकते हैं, चाहे तो आप इंडेक्स नंबर दे सकते हैं। तो लेकिन हम यहाँ पे इंडेक्स नंबर के थ्रू हम इसके अंदर कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। बता दूं कि इंडेक्स नंबर आपका होता है इंटरफेस की आइडेंटिफिकेशन के लिए, ठीक है। सो यहाँ पे हमें क्या करना है, इंटरफेस के ऊपर आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करना है। तो अभी जो इसका इंटरफेस का जो आईपी एड्रेस है, अगर मैं यहाँ पे get net IP configuration type करूं तो अभी इसका सिस्टम का आईपी है one ninety two one sixty zero dot one double two one one two. तो अब मुझे इसके ऊपर कॉन्फ़िगर करना है one ninety two one sixty zero dot two hundred. तो कैसे करेंगे, तो सबसे पहले आपको करना है new new hyphen net IP address, ये कमांड होगा। उसके बाद आपको इंटरफेस का इंडेक्स नंबर देना है टू, तो hyphen interface interface index space देके नंबर टू। उसके बाद आपको हाइफन आईपी एड्रेस, अगर आपको आईपी एड्रेस देना है तो आईपी एड्रेस स्पेस देके क्या आईपी एड्रेस रखना चाहते हो, one ninety two one sixty eight zero dot two hundred and hyphen prefix मतलब सबनेट मास्क। अब सबनेट मास्क जो होता है गाइस वो two five five two five five two five dot zero होता है, बट यहाँ पे आपको प्रीफिक्स लेंथ देना होता है। तो यहाँ पे क्लास सी का आईपी एड्रेस है तो क्लास सी का जो प्रीफिक्स लेंथ है वो गाइस ट्वेंटी फोर होता है। सॉरी, स्पेस देके ट्वेंटी फोर टाइप करना है। और इसके बाद आपको यहाँ पे देना है default gateway, default gateway and what is the default gateway, one ninety two one sixty eight zero dot one. ये मेरे डिफॉल्ट गेटवे जो मेरे राउटर का वाईफाई राउटर का एड्रेस है, ताकि मैं इस इंटरफेस सर्वर को इंटरनेट के साथ भी कनेक्ट कर सकूँ, तो मुझे उसके लिए गेटवे चाहिए होता है। तो कमांड क्या होती है, new net IP address, interface का इंडेक्स नंबर, कौन से इंटरफेस के ऊपर आप आईपी एड्रेस असाइन करना चाहिए तो वो नंबर, आईपी एड्रेस का स्विच लगा के आपको कौन सा आईपी एड्रेस क्या रखना है, prefix length 24 and high space देके डिफॉल्ट गेटवे आपको क्या रखना है, एंड प्रेस एंटर। जैसे ही प्रेस सॉरी प्रेस एंटर करेंगे एक सेकेंड, यस, अब मेरे को टाइप करना है get net IP configuration, enter. Now you can see 192.160.0.200 और इसका डिफ़ॉल्ट गेटवे भी आ गया है। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ से अब हम पिंग करते हैं गूगल को, क्या देखते हैं कि क्या इसको इंटरनेट मिल रहा है नहीं मिल रहा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे ping W W W dot Google dot com. तो जैसे हम एंटर मारेंगे तो मेरे पास पिंग रिक्वेस्ट जो है गाइस वो फेल्ड हो गया है। क्यों? क्योंकि गाइस अभी इसके अंदर अभी मैंने कोई डीएनएस एड्रेस सेट नहीं किया है। अगर मैं यहाँ पे कमांड दूं IP config space slash all, now you can see IP address तो ठीक है, डिफॉल्ट सबनेट मास्क भी ठीक है, डिफॉल्ट गेटवे भी ठीक है, but you can see there is no DNS address, कोई डीएनएस एड्रेस नहीं है। तो अभी यहाँ पे डीएनएस एड्रेस भी सेट करना पड़ेगा, अदरवाइज मेरी जो ये इंटरनेट के साथ कम्युनिकेट तो नहीं कर पाएगा। अगर मैं ping dot eight dot eight dot eight dot करूँ, now you can ping, but मैं अगर मैं किसी डोमेन नेम को रिजोल्व करना चाहूँ W W W dot Google dot com, तो ये काम नहीं कर रहा है क्योंकि डीएनएस एड्रेस में सेट नहीं है। तो डीएनएस एड्रेस कैसे सेट करेंगे, आ, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, अगर मैं अभी आपको दिखाऊं गेट नेट आईपी Configuration, तो यहाँ पे कोई भी डीएनएस एड्रेस इंफॉर्मेशन नहीं आ रही है। तो मुझे कैसे करना है, यहाँ से क्लियर करेंगे स्क्रीन को। तो अगर मुझे डीएनएस एड्रेस सेट करना है तो कैसे लिखेंगे हम लोग, सबसे पहले लिखेंगे set DNS CLI client server DNS client CLIE NT client server address, set hyphen DNS client server address, ये टाइप करना है, स्पेस देना है। उसके बाद कौन से इंटरफेस के ऊपर आपको डीएनएस सेट करना है, तो इंटरफेस इंडेक्स नंबर आपको देना है नंबर टू। उसके बाद आपको यहाँ पे देना है सर्वर एड्रेसेस, सॉरी हाइफन लगा के सर्वर एड्रेसेस, और यहाँ पे आपको ब्रैकेट के अंदर कॉलन लगाना है दो और eight dot eight dot eight dot eight और प्रेस एंटर। अभी आप देख सकते हैं कि आपका जो डीएनएस एड्रेस है वो सेट हो गया। कॉन्फ़िगरेशन चेक करने के लिए, वेरीफाई करने के लिए get net IP configuration, now you can see eight dot eight dot eight set. अब हम यहाँ से पिंग करते हैं वापस। नाउ आप देख सकते हैं कि जो मेरा डोमेन नेम है वो आईपी के साथ रिजॉल्व कर पा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे जो डीएनएस सर्वर है गाइज वो eight dot eight dot eight dot eight है, सिंगल डीएनएस सर्वर है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे पास एक अल्टरनेटिव डीएनएस सर्वर का भी ऑप्शन होता है कि हम दो मल्टीपल डीएनएस server configure कर सकते हैं। तो अगर मुझे यहाँ पे डिफरेंट मल्टी मतलब मल्टीपल अगर डीएनएस सर्वर, मुझे अल्टरनेटिव डीएनएस सर्वर मुझे कॉन्फ़िगर करना है तो कैसे करेंगे, उसके लिए आपको फिर से वही कमांड देना है, set hyphen DNS client server address, ये प्रेस करना है, इंटरफेस इंडेक्स नंबर आपका टू, जो भी इंटरफेस का नंबर है वो देना है, सर्वर एड्रेस। अब यहाँ पे आपको गाइस करना क्या है, डबल कॉलन के अंदर जब आप eight dot eight dot eight dot eight लिखते हैं उसमें कॉमा देके नॉट यहाँ पे नहीं, जो इन्वर्टेड कॉमा का खत्म हो रहा है वहाँ पे कॉमा देना है। फिर आपको विदाउट एनी स्पेस फिर से आपको दो इन्वर्टेड कॉमा लगाना है और eight eight dot eight dot four dot four. तो इस तरीके से आपको एंटर। अगर मैं थोड़ा सा आपको इसको जूम कम करके दिखाता हूँ ताकि आपको कमांड अच्छे तरीके से दिखे। Now you can see, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कमांड आपको पूरा दिख रहा होगा। तो आपको यहाँ पे डबल कोट के अंदर eight dot eight dot eight double colon खत्म करना है, फिर कॉमा लगाना है विदाउट एनी स्पेस, फिर कोलन के अंदर आपको सेकेंडरी डीएनएस एड्रेस देना है। तो आप देख सकते हैं मेरे पास कोई एरर तो आया नहीं है, तो अभी हम काम कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं फिर से। कमांड होता है आपका गेट नेट आईपी Configuration, तो वेरीफाई करने के लिए आप देख सकते हैं कि डिफॉल्ट दो डीएनएस सर्वर मेरे पास आ रहे हैं, एक प्रेफर्ड डीएनएस और एक अल्टरनेटिव डीएनएस। तो इस तरीके से आप आईपी एड्रेस के Configuration को आप कर सकते हैं। नेक्स्ट कमांड है गाइस कि अगर मुझे इस सर्वर का नेम चेंज करना है तो होस्ट नेम अगर हम देखते हैं तो अभी सर्वर का कौन नाम क्या है, एस कोर, और ये हमने देखा था Server Configuration टूल के थ्रू, लेकिन अब हम इसको करेंगे पावर शेल के थ्रू। अगर पावर शेल के थ्रू मुझे अगर, आ, अगर कंप्यूटर का नेम चेंज करना हो तो कैसे करेंगे, उसके लिए आपको टाइप करना है रीनेम, सॉरी री second, rename computer, उसके बाद हाइफन देखिए new name, rename hyphen computer, then उसके बाद री न्यू नेम स्पेस देके जो भी आपके कंप्यूटर का नेम है। अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ दिस इज सर्वर, एक काम करते हैं server underscore core underscore zero one, ये मैं अपने सर्वर का नाम रखना चाहता हूँ। और उसके बाद आपको एक स्विच लगाना है रीस्टार्ट का। तो जैसे एंटर करेंगे ये, I am so sorry, okay, skip server core with the new name server core because the, the new name is not valid, the new computer name is not recognized properly format. Okay, यहाँ पे मैंने गलती क्या करी है कि यहाँ पे मुझे अंडरस्कोर नहीं लगाना है, हाइफन लगाना है। तो जैसे मैं एंटर करूंगा यू कैन सी ये मेरे सर्वर जो अभी रीस्टार्ट हो रहा है। वेट करते हैं जब तक ये रीस्टार्ट होता है, और आप देखेंगे कि आफ्टर रीस्टार्ट जो हमने server hyphen core hyphen zero one लिखा था तो वही नेम इसका भी आ जाएगा। तो वेट करते हैं, ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं क्योंकि ये सर्वर कोर है तो काफ़ी जल्दी जो है ये रीस्टार्ट हो जाता है। ओके, नाउ यहाँ पे control और delete, enter your user name and host name, sorry host name, you can see नाम अभी आपका चेंज हो चुका है। तो वापस से हम लोग पावर शेल को ओपन करते हैं।
स्टार्ट पावर शेल। नाउ अब हम यहाँ पे कुछ और Configuration देखते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे कि मैं सेकंड, अब हमने पहले हमने क्या क्या किया, अब तो आईपी एड्रेस हमने configure किया, डीएनएस एड्रेस चेंज कर लिया, और हमने यहाँ पे जो आईपी एड्रेस है वो चेंज किया और कंप्यूटर का नेम चेंज किया। नेक्स्ट जो है गाइस, अब हम यहाँ पे फायरवॉल की सेटिंग को देखते हैं, ठीक है। तो फायरवॉल की सेटिंग को देखने के लिए आपके पास होता है get net firewall firewall profile, enter करेंगे तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लेता हूँ, मैक्सिमाइज कर लेते हैं थोड़ा सा। तो ये टोटल आपके को बताया कि जो हमारे पास विंडोज के जो फायरवॉल है इसके टोटल थ्री प्रोफाइल्स होते हैं, डोमेन, प्राइवेट एंड पब्लिक। अभी जो गाइज इस पे फायरवॉल है गाइज वो डिसेबल्ड है तीनों प्रोफाइल के लिए। डोमेन के लिए भी आप देख सकते हैं, सॉरी डोमेन के लिए आप देख सकते हैं फॉल्स आ रहा है, you can see ये आपका नेम ऊपर आ रहा है डोमेन, अंदर नीचे फॉल्स, मतलब ये डोमेन के लिए भी मैंने फायरवॉल को ऑफ किया हुआ है, प्राइवेट के लिए भी ऑफ किया हुआ है और पब्लिक के लिए भी ऑफ किया हुआ है। तो लेकिन अगर मुझे यहाँ पे ऑन करना है तो पहले हम इसको ऑन करके चेक कर लेते हैं। तो कैसे ऑन करते हैं, ऑन करने के लिए आपको पास कमांड क्या होनी चाहिए, sorry C D C L S. तो अभी आपको क्या करना है कि आपको अपने फायरवॉल को इनेबल करना है। तो फायरवॉल को इनेबल करने के लिए आपके पास कमांड होती है set net firewall profile, firewall profile, ये कमांड देना है, स्पेस, उसके बाद आपको प्रोफाइल कीवर्ड लगाना है और उसके बाद आपको कौन से प्रोफाइल के लिए इनेबल करना है, डोमेन के लिए भी करना है मुझे, स्पेस नहीं देना, domain comma private comma public. तो तीन प्रोफाइल हैं, डोमेन है, प्राइवेट है, पब्लिक के लिए, तीनों के लिए मुझे क्या करना है, इनेबल करना है। अभी बाय डिफॉल्ट ये ऑफ नहीं है गाइस, ऑन है, सॉरी अभी जो फायरवॉल है वो ऑफ है, मुझे अभी इसको ऑन करना है। तो स्विच लगाएंगे इनेबल का और ट्रू। तो set net firewall profile, profile keyword लगा के आपको तीनों प्रोफाइल यहाँ पे देना है। या अगर आप चाहते हो कि मैं सिर्फ पब्लिक के लिए ही ऑन करना चाहता हूँ, प्राइवेट और डोमेन के लिए नहीं करना चाहता, तो यहाँ पे आप सिर्फ पब्लिक को डाल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन फिलहाल अभी मैं तीनों के लिए करूँगा। तो डोमेन लिख लेते हैं और कॉमा देके प्राइवेट। तो ये आप आगे पीछे कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि डोमेन आपको स्टार्टिंग में लिखना है, प्राइवेट डोमेन मतलब आपको तीनों प्रोफाइल आगे पीछे दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे इनेबल ट्रू और एंटर कर देंगे।
गिव मी सेकंड। अब ये देख सकते हैं कि यहाँ पे फायर कोई, कोई एरर नहीं आया। अब वेरीफाई करने के लिए आप कैसे चेक कर सकते हो, तो चेक करने के लिए get net firewall profile, sorry यहाँ पे प्रोफाइल एंटर करेंगे तो अभी सभी के लिए क्या आ गया है, देखो पहले फॉल्स था लेकिन अब क्या आ गया, true true and true, public के लिए भी, प्राइवेट के लिए भी और डोमेन के लिए भी। तो अब इसको वेरीफाई करने के लिए हम एक काम करते हैं, मेरे पास एक पीसी है विंडोज एक्सपी का। अब आप कहेंगे कि विंडोज एक्सपी तो बहुत पुराना operating system है, जस्ट कनेक्टिविटी चेक करने के लिए मैंने इसका यूज़ किया है। इसको लॉगिन करेंगे, सॉरी ओके, नाउ यहाँ से हम क्या करेंगे, कमांड प्रॉम्प्ट जाते हैं और पिंग करते हैं one ninety two dot one sixty eight zero dot two hundred हमने मशीन का आईपी रखा था, तो पिंग करते हैं। अब ये पिंग नहीं हो रहा बिकॉज ऑफ फायरवॉल मेरा भी ऑन है, तो मुझे फायरवॉल को ऑफ करना है। तो कैसे करेंगे फायरवॉल को ऑफ, जैसे हमने इनेबल किया था वैसे ही करना है। आपको लिखना है set net firewall profile hyphen profile का स्विच देंगे, डोमेन के लिए भी करना है, प्राइवेट के लिए भी करना है। अब ऐसा नहीं है कि डोमेन पहले लिखना, पब्लिक भी पहले लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। पब्लिक डोमेन प्राइवेट और इनेबल इसको करना है फॉल्स। तो फॉल्स लिखे हुए तो आपको क्या हो जाएगा, फायरवॉल डिसेबल हो जाएगा। ये फायरवॉल डिसेबल हो गया है। अब आप चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे पहले पिंग नहीं आता, सारे के सारी जो रिक्वेस्ट थी वो क्या थी, मेरी रिक्वेस्ट टाइम आउट। अब मैं पिंग करूंगा तो मेरा ये पिंग होना शुरू हो गया है क्योंकि मेरा फायरवॉल क्या है, डिसेबल्ड है। तो ये था कुछ बेसिक Configuration. अगर सर्वर कोर को हमें मैनेज करना, आईपी एड्रेस configure करना है, नेम चेंज करना हो, डीएनएस चेंज करना हो। अभी आगे आपको पावरशेल से और भी चीज़ें सिखा हम लोग सीखेंगे, जैसे यूज़र क्रिएट करना, सारी चीज़ें। लेकिन एक बेसिक Configuration था कि अगर आप सर्वर को डिप्लॉय कर रहे हो तो उसके ऊपर आईपी एड्रेस कैसे configure करोगे, नाम कैसे चेंज करोगे, ठीक है, और प्रोफाइल फायरवॉल कैसे डिसेबल करना है, ये बेसिक Configuration जो कि रिक्वायर्ड होती है। तो इस वीडियो में इतना ही गाइस, और, और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सर्वर कोर के बारे में और देखेंगे और भी चीज़ें सीखेंगे। तो तब तक के लिए guys good bye, till then bye bye and take care. और गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आया तो प्लीज़ ये भी बताएं कि वीडियो पसंद क्यों नहीं आ रहा है, तो मेरी खुशी होगी कि मैं आगे और बेहतर वीडियो आपके लिए प्रोवाइड कर सकूं। तो मिलते हैं गाइज अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.